जी हाँ दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पर। यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए अभी अभी विवि ने काफ़ी महत्वपूर्ण फैसला आप सभी के परीक्षाओं पर ले लिया है और आप सभी के परीक्षाएं बीए, बीएससी, बीकॉम के, एमए, एमएससी, एमकॉम के फर्स्ट ईयर के, सेकेंड ईयर के और थर्ड ईयर के यहाँ पे फाइनल एग्जाम्स किस मंथ में होंगे, कब से स्टार्ट होंगे, इस पर विवि ने, यूनिवर्सिटी ने काफ़ी बड़ा फैसला ले लिया। हमारे जितने भी छात्र देख रहे हैं बीए, बीएससी, बीकॉम के, एमए, एमएससी, एमकॉम के, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ ही साथ Share करना है अधिक से अधिक छात्रों के पास। स्नातक परिस्नातक परीक्षा पर सबसे बड़ा फैसला, कोविड नाइन्टीन के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए कॉलेज परीक्षाओं पर लिया गया सबसे अहम फैसला। आपको बता दें, आईआईटी के वैज्ञानिक जहाँ ये दावा कर रहे हैं कि जनवरी, फरवरी और मार्च 2022 में कोविड की थर्ड वेव यहाँ पे आएगी अपने भारत में, और यहाँ पे जनवरी, फरवरी और मार्च का ये जो तीन चार महीने होते हैं, इन्हीं मंथ में आपका यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम्स होते हैं, फाइनल एग्ज़ाम्स, बोर्ड के एग्ज़ाम्स होते हैं। और जिस कारण से इस बार आप सभी के लिए यूनिवर्सिटी पहले से ही फार्मूला तैयार कर रहा है कि इस बार एग्ज़ाम्स को कैसे कंडक्ट कराना है या प्रमोट कराना है। और सबसे पहली बात, सबसे बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए ये कि इस बार फर्स्ट जो प्रायोरिटी दी जाएगी ये आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराने को लेकर ही दी जाएगी। विवि के जितने भी हमारे टीचर्स हैं टॉप, इन्होंने यहाँ पे साफ कर दिया है कि इस बार हम लोग का जो मेन एम रहेगा, जो मेन मकसद प्रथम हम लोग जिसको प्राथमिकता देने वाले, वो एग्ज़ाम कंडक्ट कराने को ही देने वाले हैं, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, चाहे किसी प्रकार का हो, ठीक है, एमसीक्यू टाइप का हो, लेकिन हमें एग्ज़ाम कराने पर फोकस करना है। क्योंकि पहले दो सालों में आपको बता दें 2022 में और 2021 में छात्रों को प्रमोट किया जा चुका है और ऐसा ही हर साल नहीं किया जा सकता। और आप सभी के लिए काफ़ी बड़ी खबर है। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों वीडियो के ठीक नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन होता है, उसको प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना, क्योंकि कॉलेज परीक्षाओं से रिलेटेड अपडेट जितनी भी आती हैं आप सभी तक पहुँचाई जाती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं पूरी अपडेट। जैसा कि आप लोगों को पता है, आप सभी तक सबसे पहले बिल्कुल सटीक अपडेट पहुंचाई जाती है। आप लोगों को बता दें, हमारे जितने भी छात्र हैं जो यूनिवर्सिटी की बीए, बीएससी, बीकॉम परीक्षा देने वाले हैं या एमए, एमएससी, एमकॉम परीक्षा देने वाले हैं, नई गाइडलाइन यहाँ पे जारी हो चुकी है जितने भी हमारे यूनिवर्सिटी और कॉलेज के फर्स्ट ईयर के छात्र हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, आप सभी के लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है। ये अधिकतर छात्र भी कमेंट करके कह रहे थे कि सर इस बार भी यहाँ पे परीक्षाओं को क्या प्रमोट किया जाना है कि नहीं किया जाना है। तो आपको बता दें, हमारे जितने भी छात्र हैं जो 2021-22 में आप सभी लोग जैसा कि जानते हैं कि यूनिवर्सिटी एग्जाम्स एक बार फिर से खतरे में आ रहे हैं, जिसके कारण यहाँ पे आप सभी को बता दें लास्ट ईयर के छात्रों को इस बार आप लोगों को एग्ज़ाम देना ही देना है। लास्ट ईयर के एग्ज़ाम होने पक्के हैं, जबकि अगर आप लोगों का कोविड की थर्ड वेव आई तो दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट ईयर के और सेकेंड ईयर के छात्रों को दोबारा से प्रोन्नत किया जा सकता है। लेकिन आपको बता दें, अभी तक की अगर हम बात करें तो फर्स्ट प्रायोरिटी आप लोगों को एग्ज़ाम कंडक्ट कराने को लेकर ही दी जाएगी। फर्स्ट ईयर के हो चाहे सेकेंड ईयर के हो चाहे आप लोग थर्ड ईयर के हो, आप सभी लोगों को एग्ज़ाम कंडक्ट कराना फर्स्ट प्रायोरिटी रहेगी। यहाँ पे सरकार भी चाहती है एग्ज़ाम इस बार हों। और आपको बता दें यहाँ पे आप लोगों को कि यहाँ पे अधिकतर छात्र ये भी कमेंट कर रहे हैं कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे तो ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट कराना पॉसिबल नहीं है, जबकि ऑफलाइन आप लोगों के एमसीक्यू टाइप में पेपर हो सकते हैं, जैसा कि पहले भी हुआ है। और एमसीक्यू टाइप में फाइनल ईयर के पेपर हुए थे। और इस बार भी आपको बता दें कोविड की थर्ड लहर के एक्सपेक्टेशन के बीच में यहाँ पे आप सभी के एमसीक्यू टाइप में एग्ज़ाम होंगे। एग्ज़ाम में काफ़ी बड़े चेंजमेंट आने वाले हैं इस बार आप लोगों को देखने को मिलेंगे, क्योंकि कोविड की लहर जो है इस बार काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बताई जा रही है। और अगर आप लोगों की कोविड की लहर आए फिर एग्ज़ाम कराना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो सकता है।